नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel के ऊपर। देखिए दोस्तों, बात करते हैं Statue of Unity की। Statue of Unity की बात करते हैं, इससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं सभी के बारे में अपन बात करने वाले हैं, इसलिए बने रहिए मेरे साथ वीडियो के एंड तक। इस वीडियो से आपके एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन आपको सौ परसेंट पूछा जाएगा। तो देखिए दोस्तों, Statue of Unity के बारे में कंप्लीट बात करने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ में घंटे के आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त हो सके। और अभी तक आपने मुझे Unacademy पर फॉलो नहीं किया है तो Unacademy की जो लर्निंग ऐप है वो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से Sunil Pachar नाम लिखकर जब आप सर्च करेंगे तो वहाँ पर आपको मेरी प्रोफाइल शो हो जाएगी, तो वहाँ से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर आपको रेगुलर स्टडी के मटेरियल है वो आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। देखिए बात करते हैं Statue of Unity के बारे में। तो देखिए necessary information about the Statue of Unity, आपके लिए जो सूचनाएं जाननी जरूरी है Statue of Unity की, उसके बारे में देखिए पहले बात करते हैं Statue of Unity किस महापुरुष की प्रतिमा है। तो देखिए Statue of Unity किस महापुरुष की प्रतिमा है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है जो Statue of Unity है। देखिए दूसरा क्वेश्चन ये बनता है, Statue of Unity की नींव है वो कब रखी गई थी? तो Statue of Unity की जो नींव है वो कब रखी गई थी? देखिए इसकी नींव रखी गई थी 2013 में। वर्ष 2013 में Statue of Unity की नींव रखी गई थी और नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रखी गई थी। जो भारत के प्राइम मिनिस्टर हैं श्रीमान नरेंद्र मोदी जी, उनके द्वारा वर्ष 2013 में Statue of Unity की नींव रखने का कार्य किया गया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है एग्जाम में, Statue of Unity की स्थापना कहाँ की गई है? तो Statue of Unity है उसकी स्थापना कहाँ पर की गई है? तो देखिए इसकी स्थापना कहाँ पर की गई है? गुजरात के नर्मदा जिले में की गई है। गुजरात के नर्मदा जिले में Statue of Unity की जो स्थापना है वो की गई है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, Statue of Unity किस नदी के किनारे स्थित है? Statue of Unity जो है वो कौन सी नदी के किनारे स्थित है, ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो देखिए गुजरात के नर्मदा जिले में स्थित है, इसका मतलब कौन सी नदी के किनारे स्थित है? नर्मदा नदी के किनारे Statue of Unity है वो स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Statue of Unity की ऊंचाई कितनी है? यानी Statue of Unity की जो मूर्ति है उसकी पूरी ऊंचाई की अगर अपन बात करें तो देखिए इसकी ऊंचाई कितनी है? एक सौ बयासी मीटर। एक सौ बयासी मीटर है वो Statue of Unity की ऊंचाई है। बात करें फीट में तो देखिए पाँच सौ सत्तानवे फीट है, 597 फीट है वो Statue of Unity की क्या है, ऊंचाई है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Statue of Unity से पहले दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा कौन सी थी? देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Statue of Unity है वो अब दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, लेकिन इससे पहले दुनिया की जो सबसे ऊंची प्रतिमा थी वो कौन सी थी? तो देखिए वो कौन सी थी? चीन में स्थित है महात्मा बुद्ध की प्रतिमा। चीन में जो महात्मा बुद्ध की प्रतिमा है वो इसकी ऊंचाई की बात करें तो एक सौ तिरपन मीटर है वो इसकी ऊंचाई है, और वो Statue of Unity से पहले दुनिया की सबसे ऊंची क्या थी, प्रतिमा थी। लेकिन Statue of Unity की जो ऊंचाई है वो कितनी है, एक सौ बयासी मीटर है, जबकि महात्मा बुद्ध की प्रतिमा की ऊंचाई कितनी है, एक सौ तिरपन मीटर है।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है Statue of Unity प्रतिमा का डिजाइन किसके द्वारा तैयार किया गया है? तो Statue of Unity की प्रतिमा का जो डिजाइन है वो किसके द्वारा तैयार किया गया है? देखिए शिल्पकार राम सुतार के द्वारा तैयार किया गया है। जो शिल्पकार राम सुतार हैं उनके द्वारा Statue of Unity की जो प्रतिमा है उसका डिजाइन तैयार करने का कार्य किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Statue of Unity की प्रतिमा किस कंपनी के द्वारा बनाई गई है? तो देखिए Statue of Unity की जो प्रतिमा है वो कौन सी कंपनी के द्वारा बनाई गई है? देखिए कंपनी का नाम है L and T, L and T company का नाम है, यानी कि Larsen and Toubro, Larsen and Toubro है वो Statue of Unity की जो कंपनी है उसके द्वारा ये बनाई गई है। देखिए एल एंड टी के चेयरमैन कौन है ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो देखिए एल एंड टी के जो चेयरमैन है वो कौन है? ए एम नाइक हैं। ए एम नाइक है वो क्या है? एल एंड टी के चेयरमैन के पद के ऊपर कार्यरत हैं। देखिए नेक्स्ट है Statue of Unity का अनावरण कब किया गया था? यानी Statue of Unity की जो प्रतिमा है उसका अनावरण कब किया गया था? देखिए इसका अनावरण किया गया था इकतीस अक्टूबर 2018 को। इकतीस अक्टूबर 2018 को Statue of Unity की जो प्रतिमा है उसका अनावरण किया गया है और किसके द्वारा किया गया है? श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है, जिसकी नींव है वो भी श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रखी गई थी और इसका अनावरण है वो भी इकतीस अक्टूबर 2018 को श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Statue of Unity के लिए लोहा जुटाने के लिए किस ट्रस्ट के द्वारा इसका गठन किया गया था? तो देखिए Statue of Unity की जो प्रतिमा बनाई गई है उसके लिए लोहा जुटाने के लिए कौन से ट्रस्ट का गठन किया गया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय एकता ट्रस्ट। सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय एकता ट्रस्ट है उसका गठन किया गया था Statue of Unity की प्रतिमा बनाने के लिए, लोहा जुटाने के लिए। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रन फॉर यूनिटी नामक मैराथन दौड़ का आयोजन पहली बार कब किया गया था? तो देखिए रन फॉर यूनिटी नामक जो मैराथन दौड़ है उसका आयोजन पहली बार कब किया गया था? देखिए इसका आयोजन पहली बार किया गया था 15 दिसंबर 2013 को। 15 दिसंबर 2013 को पूरे देश में रन फॉर यूनिटी नामक जो मैराथन दौड़ है उसका आयोजन किया गया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Statue of Unity को कितने किलोमीटर दूर से देखा जा सकता है? तो Statue of Unity की जो प्रतिमा है उसको कितने किलोमीटर दूर से देखा जा सकता है? तो देखिए 12 किलोमीटर दूर से इसको देखा जा सकता है। Statue of Unity की जो प्रतिमा है उसको 12 किलोमीटर दूर से देखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल का जो जन्म है वो कब हुआ था? तो देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल का जो जन्म है वो इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर को हुआ था और नाडियाड में हुआ था। नाडियाड कहाँ पर पड़ता है? गुजरात में पड़ता है। इसलिए इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर को सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म हुआ था नाडियाड, गुजरात के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की मृत्यु कब हुई थी? तो देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल की मृत्यु हुई थी पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पचास को। पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पचास को सरदार वल्लभ भाई पटेल है उनकी क्या हुई थी? मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले गृह मंत्री। तो देखिए भारत के जो पहले गृह मंत्री है वो कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं वो क्या थे? भारत के पहले गृह मंत्री थे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, वही भारत के क्या थे? पहले उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्य ग्रहण इन्होंने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर मत दो का नारा है ये किसने दिया था? तो देखिए कर मत दो ये ना जो नारा है वो किसके द्वारा दिया गया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा दिया गया था। यानी कर मत दो का नारा है वो भी किसके द्वारा दिया गया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब चुने गए थे? तो कब चुने गए थे? 1931 में जो कराची का अधिवेशन हुआ था उसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में ये चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम से अंतर्राष्ट्रीय जो हवाई अड्डा है वो कौन सा है? तो देखिए अहमदाबाद का जो हवाई अड्डा है, अहमदाबाद गुजरात में है। अहमदाबाद का जो हवाई अड्डा है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम से ये अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को मरणोपरांत भारत रत्न है वो कब दिया गया था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को मरणोपरांत ये भारत रत्न पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था सन उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? बारदोली की महिलाओं के द्वारा। बारदोली की जो महिलाएं हैं उसके द्वारा सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि देने का कार्य किया गया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को अन्य किस नामों से जाना जाता है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को अन्य किस नामों से जाना जाता है? भारत का बिस्मार्क और लोह पुरुष के नाम से इनको जाना जाता है। देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क और लोह पुरुष के नाम से इनको जाना जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो Statue ऑफ़ यूनिटी है उससे रिलेटेड यानी जो सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो मूर्ति का अनावरण किया गया है उससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं सभी के बारे में अपन ने बात की है। तो इसी तरीके के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको समय पर प्राप्त हो सके। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए।